तके टिकान उपर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया है इस्राइल के एफोर्स का दावा है कि दक्षडी लेवनान और बेका वेली में करीब 16 सो एर स्ट्राइक की गई है इन हमलों में सैक्रो लोगों की मारे जाने की खबर है लेवनान के आस्मान में कयामत इस्राइल का बहुत बड़ा हमला हिजबुल्ला के खलाफ तबाही का पैगाम 1600 एर स्ट्राइक से थर्राया लेवनान आखरकार इस्राइल की सेना ने लेवनान में वो कर दुखाया जिसकी चेतावनी उसने चंद घंको पहले जारी की थी हिजबुल्ला के ठिकानों को टार्गेट करके इस्राइल के वायुसिना ने एक साथ इतने हमले किये के इने लेवनान पर अब तक का सबसे बड़ा हमला बताय जा रहा है इन हमलों की सारी तस्वीरे और कहानी दिखाएंगे उससे पहले इसराइल के राष्टपती बेन्यामिन नेतनियाहु का वो वर्निंग वीडियो देख लीजिए जिसमें वो लेवनान के लोगों को सुरक्षित ठिकानों में पनाह लेने की अपील कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि इसराइल की जंग किसी लेबनान के खलाफ नहीं बलकि उस आतंकी संग्धन के खलाफ है जिसने दशकों से इनसानों को ढ़ाल के रूपे इस्तेमाल किया है I have a message for the people of Lebanon. Israel's war is not with you. It's with Hezbollah. For too long, Hezbollah has been using you as human shields. It placed rockets in your living rooms and missiles in your garage. Those rockets and missiles are aimed directly at our cities, directly at our citizens. To defend our people against Hezbollah strikes, we must take out those weapons. Now starting this morning, the IDF has warned you to get out of harm's way. I urge you, take this warning seriously. Hezbollah के एक एक ठिकाने को टार्गेट करने के लिए इस्राइल की वाईउ सेना ने ताबर्तोड हमले शुरू कर दिये. लेबनान की धरती से हिजबुलाह के खात्मे के लिए इस्राइल की सेना ने ओपरेशन नौर्दन एरोज चला रखा है. और हिजबुलाह के ठिकानों पर हुई ये भैंकर बंबारी इसी ओपरेशन का हिस्सा है. इस्राइल के खुफिया एजेंसी के डियरेक्शन में हुए इन हमलों में खरीब 1600 एरस्ट्राइक की गई. यानि ये हमला इतना बड़ा था कि इस्राइल के दुश्मनों को न भागने का मौका मिला और नहीं छिपने का. लेबनान के दक्षणी इलाकों में हुई इस सीरियल बंबारी ने पुरे देश में हडकम मचा दिया. राज़ानी बेरूत की सडकों पर लेबनान की सेना ने मौर्चा समहल लिया. क्योंकि लेबनान के दक्षणी इलाके से भाग रहे नागरिकों और शंडार्थियों के बीच हिंसक जड़प और गोली बारी शुरू हो गई. इसराइल डिफेंस फोर्स के प्रवक्ता एड्मिरल डैनियल हैगारी के मुताबिक इन हमलों में हिजबुल्ला के 1300 ठिकानों को टार्गेट किया गया है. बताया जा रहा है कि इन हमलों में लॉंग रेंज क्रूज मिसाइल, हैविटेड रॉकेट, शॉर्ट रेंज रॉकेट और ट्रोन का इस्तेमाल किया गया है. दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने इन हमलों में हिजबुल्ला के उन ठिकानों को तबाह कर दिया जिन ठिकानों पर हिजबुल्ला के लड़ाकों ने इसराइल पर हमले के लिए बड़े पैमाने पर हत्यार और गोला बारू छिपा रखे थे अभी तक की जानकारी के मुताबिक बेकावैली और दक्षुनी लेबनान में हुआ यह हमला इतना बड़ा है कि मारे गए लोगों का ठीक ठीक अंदाजा लगाना भी मुश्किल है लेकिन लेबनान की तरब से मिली शुरुवाती जानकारी में पता चला है कि इस्राइल के इन हमलों में 492 लोग मारे गए हैं जिन में 35 बच्चों की भी मौत हो गई है इस्राइल और हिजबुला के बीच तनाव किस कदर बढ़ चुका है इसका अंदाजा ऐसे ही लगाय जा सकता है क्या अमेरिका की तरफ से एक और छोटी सैन ने टुकडी को मिडल इस्ट रवाना कर दिया गया है हिजबुला के खिलाफ जारी ओपरेशन नॉर्डन एरोज के बीच इस्राइल में भी 30 सितंबर तक एमरजेंसी लगा दी गई है क्योंकि हिजबुला के ठिकानों पर हुए ताबर तोड हमलों के बाद से हिजबुला की तरफ से भी सैकडो रॉकेट तागे गए है लेकिन दावा किया जा रहा है कि इसराइल के डिफेंस सिस्टम आईरें डोम ने सारे हमलों को हवा में ही नाकाम कर दिया है लेकिन इसराइल के इस सीरियल अटेक ने दुनिया के सामने बहुत बड़े ख़द्रे को ला दिया है क्योंकि ये जंग अब सीधे सीधे उस मोर्चे पर आ चुकी है जहां से महायुद की चिंगारी किसी भी वक्त फूट सकती है लेवनान पर इसराइल के भीचर हमले के बाद इरान इसराइल के युद्ध का खत्रा भी बड़ गया है इरान के सुप्रीम लीटर अली खामनाई ने लेवनान में हमले को बेशरम अपनाद बताया है खामनाई ने इसराइल से हमले का बदला देने की धंकी भी दी है लेकिन हिजबुला ने बड़े जड़के बाद क्या फैसला किया है इसे रेकर आप भी हैरान रहे जाएगे इसराइल के दुश्मन तहल रहे हैं गाजा में, लिम्नान में, यमन में, सीरिया में जहां दुश्मन सिर उठाते हैं इसराइल पारूद बरसाता है मेसाइल से मारता है, जंगी जेट से बम बरसाता है पारम परिक हत्यारों की मार से बच जाने वाले दुश्मनों को इसराइल हाइटिक तरीके से सबक सिखा रहा है इसराइल के हमले का जब तक दुश्मन अंदाजा लगाता है तब तक वो हमले की दूसरी किष्ट चुकाने लगता है पहले चलिए लेबनाद और देखिए बेरूत की वर्बादी जानिये हेजबॉल्ला की तबादी जल्ता बेरूत खंड़र बस्तियां बारूद से सनी वहमंजिला इमारते खंड़र में सर्च ओप्रेशन मुर्दा उगलती इमारते बारूदी पियाबान बन गया है बेरूत बारूद से सने खंड़र में मुर्दे तलाशे जा रहे हैं हर एक मुर्दों की शिनाख्त के साथ हजबॉल्ला चीफ नसरल्ला का घुसा भड़कता जा रहा है इसराईल ने बीते तीन दिन में ऐसा बारूदी तांड़ो मचाया है जिसने हजबॉल्ला की चूले हिला दी है इसराईल के हमले में अब तक नसरल्ला लड़कों की 31 कबरें तयार हो चुकी है मारे गए लड़कों में 58 करूर का इनामी कुख ख्यात इबराहीम अकील तो है ही लेकिन उससे भी खुंखार कमांडर का सफाया इसराईल ने कर डाला है इसराईल की एर स्ट्राइक में 14 सीनियर टॉप कमांडर बे मौत मारे गए हैं जिन में सबसे बड़ा नाम है एहमद वहाबी हिस्बुल्ला के जिन कमांडरों की मौत पर मौहर लगा दी गई है उनकी लिस्ट भी देख लीजिए मुहमद एहमद रेडा मुहमद कासिम अलात्तर एहमद समीर दीब अब्दुल्ला बास हिजाजी अरेफ एहमद अल्राज हसन अली हुसैन अबास सामी मुस्लिमानी हुसैन एहमद हदरोज हसन यूसुफ अब्दुलसत्तेर मेदी मुस्लिम जमौल और जिहाद शफी खजल खानफर को असराईल ने ताबूत में पहुँचा दिया है अल्याद आल्यार रस्दुल्ला नसरल्ला इलेवन के नाम से बदनाम इन लड़ाकों के लीडर इबराहीम अकील और एहमद वहाबी का दे एंड हो चुका है एहमद वहाबी को नसरल्ला का सबसे भरुसे मन और खुंखार कमांडर कहा जाता था जिसे इसराईल ने गबर में पहुँचा कर इसराली मीडिया के मताबिर एहमद वहाबी हजबुला की ट्रेनिंग प्रोटड़ का टॉप कमांडर था हजबुला फ़ाइटर को वार ट्रेनिंग देने से पहले वहाबी राड़बान फूर्स का चीफ रह चुका था बताया जाता है कि एहमद वहाबी ने सीरिया में बशर अल-असद के लिए युद्मे एहम किरदार निभाया था एहमद वहाबी के खात्मे के साथ ही अब सीरिया में हिजबुल्ला का नेटवर्क तबाह हो चुका है कि असीली एग ता थाहिए लग़ए वादी लादी घर्वब। लुब युद्मे हुएन वहाबी। युद्में उष्वी ल्श्मेद लुद्मे लुयुद्मे, उचा एजटाब लूमार्व इभाव धनावए़ लुद्मे में बुद्में लुद्मेत. लिए वहाबी।। इसराइल ने अब तक सिर्फ हजबुला के सैने कमांडरों को निशाना बनाया है लेकिन हजबुला चीफ नसर अल्ला की इसराइल को आर पार की युद्ध की धमकी के बाद अब आशंका ये जाहिर की जारी है कि नितनियाहू नसरल्ला के खात्मे का ओर्डर देने में अब जाता देर नहीं लगाएंगे युद्ध के शिरुवात के बाद से ही इसराईल ने हमास और हिजबुल्ला के जिन टॉप लीडर्स को मौत के घाट उता रहा है उन में एक नाम और चुड़ गया है हमास का इंटिलिजेंस चीफ और टेक्नो सेवी कमांडर मुहम्मद मनसूर को सिंट्रल घाजा में आईडी अफ ने दफना दिया है मुहम्मद मनसूर हमास के इंटिलिजेंस विंक का टॉप कमांडर था मनसूर हमास का सबसे बड़ा टेक्नो सेवी कमांडर कहा जाता था और इसी के साथ एक छोड़ी से ब्रेक के लिए आप रोक रहे हैं जल्द हासर होते हैं कुछ वाख खबरों के साथ